चलिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4 है, यह हमारा प्रश्नावली 14 है, क्वेश्चन नंबर 4 है। यदि किसी घन का प्रत्येक किनारा 10 सेंटीमीटर हो, देखिए हमारे पास किसी भी घन का नहीं, किसी घन का प्रत्येक किनारा, उसका जितने भी किनारा है सब 10 सेंटीमीटर है। ओके, तो उसका पृष्ठ क्षेत्रफल चाहिए और आयतन चाहिए। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चलिए 4 आपको कहता है कि घन का प्रत्येक किनारा 10 सेंटीमीटर है। किनारा बोले तो भुजा, क्या भुजा, भुजा को हम एल से डिनोट करते हैं, तो भुजा आपको दे चुका है 10 सेंटीमीटर, वो भी आपको प्रत्येक भुजा। ओके, तो उसका ए में कहता है आपको कुल पृष्ठ क्षेत्रफल चाहिए। चलिए आप हमें बताइए, आपको कुल पृष्ठ क्षेत्रफल चाहिए, वो भी क्या चीज़ का, क्या चीज़ का, आपको घन का। और घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल का जो फॉर्मूला होता है वो सिक्स एल स्क्वायर होता है। बोले तो एल का मतलब हो गया आपको भुजा, 6 भुजा स्क्वायर होता है तो 6, और भुजा का मतलब जो है आपको 10 यहाँ दे चुका है, 10 का स्क्वायर। आपको देखिए क्या करना है, ये 6 लिखना है, 10 का स्क्वायर कितना होता है, 10 का स्क्वायर आपको होता है 100, बिल्कुल आपको हो गया 10 का स्क्वायर 100। और आप देखिए फिर उसके बाद आपको क्या करना है, ये 100 गुने 6 बोले तो आपको 600, ठीक है। और ये आपको जो है देखिए आपको भुजा जो आपको सेंटीमीटर में दिया हुआ है, हम यहाँ पर क्षेत्रफल निकाल रहे हैं, तो इसीलिए आपको इसको क्या लिखेंगे, स्क्वायर में लिखेंगे। ओके, तो आपको 600 सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए आपको देखिए बी में क्या कहता है वो देख लेते हैं। आयतन निकालिए, एंड आपके पास जो है आयतन निकालना, आपको घन का आयतन चाहिए, तो घन का आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, वो आपको होता है भुजा क्यूब। क्या होता है आपको घन का आयतन का फॉर्मूला, भुजा क्यू। आपको इस फॉर्मूला का आपको प्रयोग करना है, तो यहाँ पर हम लिख दे 10 का क्यू, ठीक है, 10 का क्यू मतलब आपको कितना 10 है, तो मतलब 1 पर आपको 3 0, यहाँ पर आपको 3 0, और यहाँ पर आपको हम क्या निकाल ले, आयतन निकाल ले। यदि हम आयतन निकाल ले तो सेंटीमीटर क्यू, घन का निकाल ले क्यू। ओके, ये आपको 1000 कैसे आएगा, क्योंकि हम मल्टीप्लाई करेंगे, क्यू का मतलब होता है 10 गुने 10 गुने 10, ठीक है। ये तो गुना किए तो 100, 100 में फिर से 0 आ गया तो 3 0, तो आपको 1000 सेंटीमीटर समझ में आ गया ना। तो ये क्वेश्चन नंबर 4 था। चलिए हम क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 5 है, यदि किसी घन का विकर्ण x सेंटीमीटर है तो उसका एक किनारा बताइए। देखिए आपके पास घन का विकर्ण का मान मालूम है x सेंटीमीटर, तो उसको आपको किनारा बताना है, बोले तो भुजा का मान बताना, भुजा को एल से भी डिनोट करते हैं तो वो। एंड बी में कहता है किसी घन के एक किनारे एवं विकर्णों की लंबाई का अनुपात क्या होगा, एक किनारे एवं विकर्ण की लंबाइयों का अनुपात क्या होगा। चलिए हम ये दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। किसी घन का विकर्ण 1 सेंटीमीटर है, मैं आपको बता दूं यदि आपको घन का विकर्ण चाहिए तो उससे पहले आपको घन का विकर्ण का फॉर्मूला लिखना पड़ेगा, और घन का विकर्ण का फॉर्मूला क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए, यदि नहीं पता है तो आपको दिक्कत हो जाएगा। देखिए घन के विकर्ण का फॉर्मूला होता है वो तो आपको पता होना चाहिए। उससे पहले मैं बता दूं, इस घन का विकर्ण जो है ना प्रश्न से आपको दे चुका है एक सेंटीमीटर, और घन के विकर्ण का फॉर्मूला क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए। आपको होता है रूट थ्री एल, एल बोले तो भुजा, यहाँ पर लिख दे भुजा, यस, और ये आपको x। आप हमें बताइए, ये तो आपको x है, आपको प्रश्न से क्वेश्चन में कहता है कि आपको x का मान चाहिए, नहीं आपको बोल रहा है यहाँ पर देखिए ना क्वेश्चन में क्या कहता है, ये किनारा चाहिए। क्या चाहिए आपको? किनारा। आ, किनारा बोले तो भुजा। तो हम यहाँ से आपको बता दूं, यदि भुजा को अकेला करेंगे तो क्या लिखेंगे, x बट्टा रूट थ्री लिखेंगे, x बट्टा रूट थ्री। आपको देखिए भुजा को हमने अकेला किया तो x बट्टा रूट थ्री सेंटीमीटर में है तो इसको हम सेंटीमीटर में लिखेंगे। बिल्कुल ये आपको समझ में आया। चलिए क्वेश्चन नंबर बी का हम देखते हैं। पाँच का बी आपको क्या कहता है कि किसी घन के एक किनारे एवं विकर्णों की लंबाई का अनुपात क्या होगा। तो मैं आपको बता दूं, घनाभ का हमको क्या चाहिए, किनारा। अब देखिए यहाँ पर हम मान लेते हैं, माना कि माना कि घन का किनारा, किनारा जो है ना उसको हम मान लेते हैं एल है। क्या है? एल है। एल मानने में दिक्कत नहीं दिक्कत। चलिए मैं आपको बता दूं, ये तो हमारा एल हो चुका है। एंड आगे आपको इसमें कहता है इसकी लंबाइयों का अनुपात क्या होगा। आप हमें बताइए घनाभ का, ये घन का विकर्ण का फॉर्मूला क्या होता है? घन का विकर्ण, विकर्ण के लिए जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए। वो होता है आपको रूट थ्री एल। यस बिल्कुल। आप देखिए इन दोनों का आप अनुपात हमें निकाल कर बताइए, तो क्या इसका आप अनुपात लिखेंगे? इसका अनुपात कुछ लिखेंगे, हाँ बिल्कुल, इसका अनुपात आप लिख लीजिए। अनुपात, अनुपात आपको जब लिखना हो तो ये जो ऊपर वाला जो है ना आपको इसको ऊपर रखिए और नीचे वाला जो आपको इसको बट्टा में रख दीजिए। बोले तो घन का विकर्ण आपको ये बट्टा में, यस। आपको देखिए ये एल से एल कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास वन बच चुका है, वन बट्टा रूट थ्री। एंड आपको इसको रेशियो में लिख दीजिए तो वन रेशियो रूट थ्री। यह बिल्कुल समझ में आया। तो इस तरीके से आपका ये सॉल्व हो गया। ये क्वेश्चन नंबर आपको फाइव का बी था। आप देखते हैं सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक दो मीटर लंबी भुजा वाले घन से एक मीटर लंबी भुजा का घन काट लिया गया तो घन का शेष आयतन घन मी में निम्नलिखित में कौन होगा? ओके, तो आपको यहाँ पर बताना है। तो पहले एक दो मीटर लंबी भुजा वाले घन से, तो सबसे पहली बात हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। आपको यहाँ पर क्या करना है, एक दो मीटर लंबी भुजा वाले घन का आयतन। तो चलिए पहले हम इसको हल लिखते हैं यहाँ पर, फिर आगे कुछ करेंगे। आगे देखिए यहाँ पर हम लिखते हैं जब टू मीटर, टू मीटर लंबी भुजा वाले घन का आयतन, बिल्कुल आपको समझ में आया, जब 2 मीटर लंबी भुजा वाला हो तो घन का आयतन क्या होगा, आपको पता होना चाहिए। घन का आयतन जो फॉर्मूला होता है वो भुजा क्यूब होता है। क्या होता है? भुजा क्यूब, मतलब 2 का क्यूब मतलब 8। यस एंड आप देखिए क्या, आप आगे देखिए 1 मीटर लंबी भुजा वाले का भी हम निकालते हैं। 1 मीटर लंबी भुजा वाले घन का आयतन मतलब सेम है, मतलब ये आपको यहाँ पर ये उतारना है, भुजा वाले घन का आयतन, तो भुजा क्यू मतलब 1 का क्यू 1। एंड आगे देखिए क्या कहता है कि आपको बोल रहा है घन का शेष आयतन कितना होगा। आपको शेष आयतन पूछ रहा है, आपको पता है टोटल पता, आपको इतना पता, आपको मतलब 2 मीटर और 1 मीटर का मालूम है, तो आपको यहाँ पर शेष बचा आयतन कितना होगा, तो आप यहाँ से शेष आयतन लिखेंगे तो आपको क्या लिखना होगा, तो शेष आयतन लिख दीजिए 8 और ये हमारे पास 1 मीटर का 1 है, तो आप देखिए 8 में से गया तो 7, बिल्कुल। तो ये आपको समझ में आया 7 कैसे आया। हाँ, तो इस तरीके से ये क्वेश्चन नंबर आपका जो 6 कह रहा था कि शेष आयतन क्या होगा, तो वो हमारा हो चुका है ये आपको 3 7। यस एंड आगे देखिए 5 सेंटीमीटर किनारे वाले, कितना 5 सेंटीमीटर किनारे वाले घन को 1 सेंटीमीटर किनारे वाले कितने घनों में विभक्त किया जा सकता है। 5 सेंटीमीटर किनारे वाले को 1 सेंटीमीटर घनों में कितना विभक्त किया जाएगा। तो चलिए मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ। तो हमारे पास 7 जो आपको कहता है 5 सेंटीमीटर किनारे वाले एक घन को कितने 1 सेंटीमीटर किनारे वालों में घनों में विभक्त किया जाएगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, 5 सेंटीमीटर हल लिखते पहले, फिर उसके बाद काम करेंगे। 5 सेंटीमीटर किनारे वाले किनारे वाले एक घन का आयतन लिखते हैं, ठीक है। 5 सेंटीमीटर किनारे वाले एक घन का आयतन, आयतन बिल्कुल आपको क्या होता है, भुजा क्यों होता है फॉर्मूला। यस, आपको यहाँ पर क्या करना, 5 का क्यू कर देना, 5 का क्यू बोले तो 125। यस हाँ, आपको देखिए आगे आपको इसमें क्या करना है, ये तो आपको समझ में आ गया 5 का क्यूब कैसे हुआ। एंड आगे आपको कहता है 1 सेंटीमीटर, आपको लिखना है 1 सेंटीमीटर, 1 सेंटीमीटर किनारे वाले घन का आयतन, घन का आयतन। अब 1 सेंटीमीटर का निकालेगा तो भुजा क्यू 1 क्यू तो 1। ये आपको समझ में आ गया। हाँ, आपको कहता है कितने घनों में विभक्त किया जाएगा। आप हमें बताइए, 5 कलम का रेट, 5 कलम का रेट 25 रुपया है, तो आप एक कलम का रेट कितना बोलेंगे, कितना बोलेंगे, 5 से उसमें 25 में डिवाइड कर देंगे तो 5 रुपया। बिल्कुल आपको बताइए, हमें इस 5 सेंटीमीटर किनारे का मान का आयतन जो है 125 है, तो 1 सेंटीमीटर के घन का आयतन कितना होगा, जो हमारे को एक निकल चुका है। यदि हम इसमें डिवाइड कर देंगे तो हमको क्या पता चलेगा कितना इसमें आपको निकलेगा, टोटल हमें पता चल जाएगा कि हाँ प्रत्येक किनारा बोले तो कितना निकल जाएगा। तो आपको यहाँ पर हमको लिखना होगा घनों का कितने घनों में विभक्त होगा ना, कितने घनों में विभक्त होगा, तो कितने घनों में विभक्त होगा उसके लिए हमको क्या करना होगा, विभक्त के लिए आपको 125 में आपको क्या करना, 1 से क्या करना, आपको डिवाइड कर देना। यहाँ पर 1 है तो 1 से ही डिवाइड करेंगे। चलिए आपको 125 से 1 से डिवाइड करिएगा तो कितना हो जाएगा, वापस से आपको 125 मिल जाएगा। और आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 7 में जो है आपको कहता है 4 में 25 और 5 में 125 कहता है, तो आपका ये आंसर आपको सही होगा, ठीक है।